हरे कृष्णा, राधे राधे। 12 नवंबर 2024 को देव प्रबोधिनी एकादशी के शुभ अवसर पर प्रदोष काल में Tulsi Vivah का आयोजन किया जाएगा। विवाह का शुभ मुहूर्त शाम को पाँच बज के उनतीस मिनट से शाम को सात बज के तीन मिनट पे रहेगा। प्रत्येक वैष्णव भक्तों को Tulsi Vivah अवश्य करना चाहिए। इसकी बड़ी ही महिमा होती है एवं जिन कन्याओं के विवाह में देरी हो रही है उन्हें भी इस दिन नए वस्त्र आभूषण से अलंकृत होकर प्रदोष काल में Tulsi Vivah अवश्य करना चाहिए। आइए जानते हैं Tulsi Vivah की संपूर्ण पूजा विधि। पौराणिक ग्रंथों में वर्णित है कि जो भी मनुष्य
शास्त्र में लिखित विधि के अनुसार Tulsi ji के विवाह का उत्सव मनाता है, वह कन्यादान का फल पाता है। इस संबंध में एक कथा है। पूर्व काल में कनक की पुत्री किशोरी ने एकादशी तिथि में संध्या के समय तुलसी की वैवाहिक विधि संपन्न की थी। इससे वह किशोरी विधवा के दोष से मुक्त हो गई थी। एक तोला स्वर्ण की भगवान विष्णु की सुंदर प्रतिमा तैयार कराएं या फिर अपनी शक्ति के अनुसार आधे या चौथाई तोले की प्रतिमा बनवाएं। फिर तुलसी और भगवान विष्णु की प्रतिमा में प्राण प्रतिष्ठा करके स्तुति आदि के द्वारा भगवान को उठाएं। पुरुषोक्त मंत्रों द्वारा षोडशोपचार से पूजा करें। स्मरण करके गणेश पूजन करें। उसके बाद वेद मंत्रों के उच्चारण और बाजे आदि की ध्वनि के साथ भगवान विष्णु की प्रतिमा को तुलसी जी के निकट लाकर रखें। प्रतिमा को वस्त्रों से आच्छादित करें। उस समय भगवान का इस प्रकार आवाहन करें, भगवान केशव आइए देव, मैं आपकी पूजा करूंगा, आपकी सेवा में तुलसी को समर्पित करूंगा, आप मेरे संपूर्ण मनोरथों को पूर्ण करें। इस प्रकार आवाहन के पश्चात तीन बार अर्ध, पाद और विष्ट का उच्चारण करके इन्हें बारी-बारी से भगवान को समर्पित करें। फिर आचमनीय पद का तीन बार उच्चारण करके भगवान को आचमन कराएं। उसके बाद तांबे के पात्र में दही, घी, शहद रखकर उसे तांबे के पात्र से ही ढक दें तथा भगवान को अर्पण करते हुए इस प्रकार कहें, वासुदेव आपको नमस्कार है, या मधुपर्क ग्रहण कीजिए। उसके बाद गोधूली की बेला में तुलसी और श्री विष्णु का पूजन पृथक पृथक करना चाहिए। दोनों को एक दूसरे के सम्मुख रखकर मंगल पाठ करें। जब भगवान सूर्य कुछ कुछ दिखाई देते हों तब कन्यादान का संकल्प करें। अपने गोत्र और प्रवर का उच्चारण करके आदि की तीन पीढ़ियों का भी आवर्तन करें। तत्पश्चात भगवान से इस प्रकार कहें, आदि, मध्य और अंत से रहित त्रिभुवन प्रतिपालक परमेश्वर, इस तुलसी को आप विवाह की विधि से ग्रहण करें। यह पार्वती के बीच से प्रकट हुई है, वंदा की भस्म में स्थित है तथा आदि, मध्य और अंत से शून्य है। आपको तुलसी बहुत ही प्रिय है, अतः इसे मैं आपकी सेवा में अर्पित करता हूँ। मैंने जल के घड़ों से सींच कर और अन्य प्रकार की सेवाएं करके अपनी पुत्री की भांति इसे पाला पोसा और बड़ा किया है। आपकी प्रिय तुलसी मैं आपको ही दे रहा हूँ, प्रभु आप इसे ग्रहण करें। इस प्रकार तुलसी का दान करके फिर उन दोनों तुलसी और विष्णु की पूजा करें, विवाह का उत्सव मनाएं। सबेरा होने पर पुनः तुलसी और विष्णु का पूजन करें। अग्नि की स्थापना करके उसमें द्वादशाक्षर मंत्र से खीर, घी, मधु और तिल मिश्रित हवनीय द्रव्य की 108 आहुति दें। फिर शिष्टकृत होम करके पूर्ण आहुति दे। आचार्य की पूजा करके होम की शेष विधि पूरी करें। उसके बाद भगवान से इस प्रकार प्रार्थना करें, प्रभु आपकी प्रसन्नता के लिए मैंने यह व्रत किया है। जनार्दन, इसमें जो न्यूनता हो वह आपके प्रसाद से पूर्णता को प्राप्त हो जाए। यदि द्वादशी में रेवती का चौथा चरण बीत रहा हो तो उस समय पारण ना करे। जो उस समय भी पारण करता है वह अपने व्रत को निष्फल कर देता है। भोजन के पश्चात तुलसी द्वारा स्वतः गलकर गिरे हुए पत्तों को खाकर मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है। भोजन के अंत में ऊख, आंवला, बेर का फल खा लेने से उच्छिष्ट दोष मिट जाता है। भगवान का विसर्जन करते हुए कहें, भगवान आप तुलसी के साथ बैकुंठ धाम में पधारे। प्रभु मेरे द्वारा की हुई पूजा ग्रहण करके आप सदा संतुष्ट रहें। इस प्रकार देवेश्वर विष्णु का विसर्जन करके मूर्ति आदि सब सामग्री आचार्य को अर्पण करें। इससे मनुष्य कृतार्थ।